Next question. Uh, question says a capacitor of 20 microfarad is charged to 500 volt and connected in parallel with another capacitor of 10 uh, microfarad which is charged to 200 volt. सवाल ये है कि कॉमन पोटेंशियल क्या होएगा। अगेन सिंपल सवाल है। कुछ लोग यहाँ पे डायरेक्ट फॉर्मूला याद करवाते हैं, फॉर्मूला भी हम इसको देख सकते हैं, बट एक बार चेक कर लेते हैं फॉर्मूला आया कहाँ से। ऑलराइट, सो मान लीजिए ये आपका एक कैपेसिटर है जिसकी कैपेसिटी C1 और इसको आपने V1 पोटेंशियल पे चार्ज कर रखा है। ऑलराइट, अब आपने इसको कनेक्ट कर दिया एक दूसरे कैपेसिटर से जिसकी, जिसको हमने V2 पे चार्ज किया हुआ है, कैपेसिटी उसकी C2 है। अब हमें बताना है कि जब हमने इन दोनों को कनेक्ट किया तो यहाँ पे जो हमारा कॉमन पोटेंशियल आएगा वो common potential let's call it V dash, वो V डैश कितना होएगा। नाउ यहाँ पे जो एक इंपॉर्टेंट चीज़ है समझने की वो ये है कि इसका जो चार्ज Q1 होएगा और इसका जो चार्ज Q2 होएगा, जब हमने इन दोनों को कनेक्ट किया है, उसका कनेक्ट करने के बाद वही चार्ज यहाँ से कुछ फ्लो करके दूसरे में जाएगा और वही चार्ज आपका कंजर्व रहेगा। सो इनिशियल चार्ज जो है आपका Q1 plus Q2 that will be equal to Q1 dash plus Q2 dash, ये आपका इनिशियल चार्ज है, ये आपका फाइनल चार्ज है। नाउ इनिशियल चार्ज को हम यहाँ लिख सकते हैं, आपका इनिशियल चार्ज आएगा C1 V1 because हमें पता है Q is equal to C V होता है, प्लस यहाँ पे आएगा C2 V2 और यहाँ पे आएगा आपका charge C1 V dash plus C2 V dash, which implies आपके V डैश की जो वैल्यू हो गई वो हो गई C1 V1 plus C2 V2 divided by C1 plus C2। कुछ लोग यहाँ पे uh, ये फॉर्मूला याद करवा देते हैं, कुछ स्टूडेंट्स इसको फॉर्मूले को डायरेक्ट याद रखते हैं, पर अगर भूल भी जाएं तो कोई ऐसा मुश्किल काम नहीं है, हार्डली आधा मिनट लगेगा यहाँ तक पहुँचने में। सो ये आपका डायरेक्ट फॉर्मूला है, डेटा में दिया हुआ है, इस डेटा को बस यूज़ करके हम वैल्यू निकाल सकते हैं। सो यहाँ पे जो आपका V डैश आएगा, जो आपका final potential, final common potential होएगा वो होएगा 500 मल्टीप्लाइड बाय 20 प्लस दूसरे वाला जो कैपेसिटर है वो अपना 200 इंटू टेन लिख सकते हैं, उसके लिए हम 200 मल्टीप्लाइड बाय 10 डिवाइडेड बाय जो इनकी इंडिविजुअल कैपेसिटी है वो 20 प्लस 10 हो जाएगी। इसको जब हम सॉल्व करेंगे सो अपना आंसर आ जाएगा। सो ये होएगा, नीचे तो बना 30 और ऊपर बना एक दो तीन, वन थाउजेंड हम कॉमन ले लेते हैं और अंदर बचा टेन प्लस टू ट्वेल्व, राइट। सो इसको जब मल्टीप्लाई करेंगे फोर, ये हो गया अपना फोर हंड्रेड, राइट। सो 400 वोल्ट इनका कॉमन पोटेंशियल होएगा। सो बेस्ड ऑन दिस हम कह सकते हैं कि option number C 400 volt would be the right answer.